हेलो एंड वेलकम टू माई एक्वाइड नॉलिज आयम यूर होस्ट निशान सर्मा एंड टोड़ा वी विल टॉक अबाउट अले वाई मेरा गैटा पौर यह इंग्लिस सुनके थोड़ा चौकी है मत एक्शली मैं आज अमेरिका की बात करने वाले हूं तो सोचा गया लेकिन इस्तिति काफी क्लियर है जो बात कर रहा हूं जो कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट है जो रोचक तत्थी जने अबन कहते हैं उनके बारे में पहला रोचक तत्थी यह है कि जो जनवरी 2021 को सपत लेंगे तो वह अमरीकी हितियास के सबसे ब्रद्ध प्रेसिजेंट ह होंगे इससे पहले जब 2016 में जोनाल कर राश्टपती बने थे तो वह सबसे ब्रद्ध थे दूसर तत्थी यह है कि अच्छा इस सालवार ऐसा हुआ कि कोई एक्जिस्टिंग प्रेसिजेंट अपना चुनाओं हार गया इससे पहले 1992 में जोर्ज वो सीनियर हार गए थे और बिल क्लिंटन ने हराया था और रोचक बात यह है कि जोर्ज वो सीनियर भी रिपब्लिकन थे और जोनाई ट्रम भी रिपब्लिकन है पहली बार ऐसा हुआ है कि 10 करोड लोगों ने या तो मतदान जो तीन तारिक को मतदान था उससे पहले अपना वोट डाल दिया यह हुआ कि मतलब कोविट 19 का दौर था तो ऐसा option मिलाता कि पहले भी वोटिंग कर सकते हो या अपना मत दांक द्वारा बेश सकते हो यह वी एक रिकॉर्ड है जो वोटिंग का परसेंट है वो पिछले 100 साल में सबसे जाना है और अमरीकी इतियास में जो बाइडन को सबसे जाना मत म सबस्क्राइब आपने देखा होगा कि बारवार जिक क्रोरा था तो मैं वह भी आपको बता देता हूं कि स्विंग स्टेट क्या है देखें जैसे अपने कहते ना परंपरागत बोच हर एक पाइटी का अपना होता है और यू और यूस में भी लगवाग ऐसा ही होता है इस् लेकिन कुछ होते हैं इसमें पता नहीं होता है कि पब्लिक किस को बोट करेगी हो सकता है इस चुनाम है अब रिबब्लिकन को बोट कर दे हो सकता है अगले चुनाम है देमोक्रेज को बोट कर दे तो तो क्या होता है इन स्टेट को कहते हैं स्टेट जीता है वह अमेरिका का र ने जीता बट राश्टपदी बनने जा रहे हैं जोब आईजन तो मेरी तरफ से जोब आईजन को बहुत-बहुत सुब कामना है मैं आज अपनी बात यहीं पर समाप्त करता हूं धन्यवाद नमस्कार